तो भाई आज के मंडे नाइट रॉ से पहले ये रूमर्स थे कि आज की मंडे नाइट रॉ के अंदर कोई फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन का रिटर्न होने वाला है, जिसको ट्रिपल एच ने भी ट्वीट करते हुए बताया था कि वो इस इन्फॉर्मेशन को डिनाई नहीं कर रहे हैं, बट वो कंफर्म भी नहीं है कि कोई फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन का रिटर्न होने वाला है। और यहीं पर भाई ट्रिपल एच ने यह साबित कर दिया कि उनको गेम क्यों कहा जाता है। मतलब हर फैन इस बात को लेकर के एक्साइटेड था कि वो फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन कौन है जिसका रिटर्न होने वाला है, और तभी हमें रिटर्न देखने को मिलता है जिंदर महल का। और फैंस का तो भाई दिल टूट गया, मतलब यार उनके साथ ये क्या मजाक हो गया, क्योंकि फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन के रिटर्न के तौर पर कोई जिंदर महल को तो नहीं देखना चाहता था। और जिंदर महल आने के बाद में भाई फैंस को काफ़ी ज़्यादा ट्रोल कर रहे होते हैं, काफ़ी सुना रहे होते हैं, लेकिन तभी हमें रिटर्न देखने को मिलता है पीपल्स चैम्प the rock का। और यही सबसे बड़ा सरप्राइज था, यही रिटर्न था जो कि होने वाला था, यही वो फॉर्मर डब्ल्यू डब्ल्यू चैंपियन थे जिनके रिटर्न की रूमर चल रही थी। एंड रिंग के अंदर आने के बाद में वो काफ़ी ट्रोल करते हैं जिंदर महल को, काफ़ी कुछ सुनाते हैं। जिंदर महल भाई अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं और अटैक कर देते हैं रॉक के ऊपर। एंड इसके बाद तो भाई रॉक ने पहले स्पाइन बस्टर दिया, उसके बाद पीपल्स एल्बो एंड जिंदर महल को कर दिया रिंग से बाहर। एंड इसके बाद असली कहानी शुरू होती है, क्योंकि रॉक ने यहाँ पर कुछ ऐसी बातें बोली जिसको हर W W fans Royal Rumble 2023 से सुनना चाहता था। तो सबसे पहले तो रॉक बोलते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा हंग्री हैं, तो क्या उन्हें बार में जाना चाहिए या फिर कहीं और जाना चाहिए या फिर हेड ऑफ द टेबल के पास जाना चाहिए। और बस इतनी बात सुनते ही भाई फैंस तो वहाँ पे पागल हो गए, तगड़ा रिएक्शन हमें देखने को मिल रहा था फैंस की तरफ से। एंड इसके बाद जब रॉक जा रहे होते तब कमेंट्री टेबल से भी हमें वेड बैरेट कहते हुए सुनाई देते हैं, Paul Heyman call Roman Reigns. तो भाई इससे एक बात तो कंफर्म हो गई है कि इस साल हमें Roman Reigns versus the Rock का मैच देखने को मिलने वाला है। अब वो कहाँ मिलेगा ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि एलिमिनेशन चेंबर में रॉक के आने की बातें हो रही हैं। वहीं इस मैच को सेटअप किया जा सकता है wrestlemania 40 के लिए। जो भी हो इस साल हमें ये मैच देखने को मिलने ही वाला है। फिलहाल इसके ऊपर Roman Reigns ने भी अपना रिएक्शन दिया, उन्होंने एक्स के ऊपर ट्वीट करते हुए ये स्माइल वाला इमोजी का यूज किया, इसको पॉल हेमन ने भी रीट्वीट किया है। तो भाई आप लोग बताओ कि ये मैच हमें कहाँ देखने को मिल सकता है, एलिमिनेशन चेंबर में या फिर wrestlemania 40 के अंदर। बाकी वीडियो के अंदर इतना ही। डब्ल्यू डब्ल्यू की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना।